नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ज्योति सांगवान और आप देख रहे हैं सीधा सवाल। सीधा सवाल का आज हम जवाब लेंगे haryana बीजेपी के अध्यक्ष Subhash Barala जी से। बराला जी, बहुत स्वागत है आपका सीधा सवाल में।
धन्यवाद।
हालांकि बीजेपी की बात अगर की जाए, आप लोगों के लिए अच्छी बात है कि बीजेपी शासित राज्यों का आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है, लेकिन haryana बीजेपी की बात करें, क्या स्थिति है फिलहाल?
देखिए, जहां तक हमारी आज haryana प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और जब हम लोग चुनाव में गए थे, खास करके लोकसभा चुनाव से पूर्व की अगर हम बात करें तो हमने एक नारा दिया था, सबका साथ सबका विकास।
जी। जी।
आज हमारी सरकार मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के नेतृत्व में उस नारे को सार्थक करती हुई चल रही है। मुख्यमंत्री जी के तीन दौरे हुए प्रदेश के, जो व्यापक दौरे जिसको हम कह सकते हैं, दो बार जिला हेडक्वार्टर पर जाकर के आए, एक बार हर विधानसभा क्षेत्र में जाकर के आए और पूरे प्रदेश के अंदर एक समग्र विकास हो, इसकी शुरुआत हमारी सरकार ने की। तो उस नाते मैं कह सकता हूं कि जो नारा हमने दिया था सबका साथ सबका विकास का, उस नारे को सार्थक करती हुई सरकार चल रही है। और जो दो प्रमुख बातें इसमें थी, पारदर्शिता और ईमानदारी, ये सब मिलाकर के हमारी सरकार आगे बढ़ रही है।
खबरें ये भी रही बराला साहब कि आपके कार्यकर्ता जो हैं, आपका कैडर वोट बैंक जो है वो नाराज है। आपने कहा कि कार्यकर्ताओं को खुशी है कि हमारी सरकार आई, हमारी जो उम्मीदें थी वो पूरी हुई, लेकिन सरकार और कार्यकर्ताओं के बीच नाराजगी है।
देखिए, एक भारतीय जनता पार्टी अलग तरह की पार्टी है, ये कार्यकर्ताओं की पार्टी है। और हम जब हमारी कोई भी बैठक, बेशक हमारी किसी मंडल के मोर्चे की बैठक हो, वहाँ भी हम अपना कोई कार्यक्रम दे करके और कार्यकर्ता से सुझाव मांगते हैं। कोई हमने किसी कार्यक्रम की रूपरेखा रख दी और फिर कार्यकर्ता से कहेंगे कि ये रूपरेखा इस कार्यक्रम की, इस प्रकार से कार्यक्रम होना है, तो इसमें अगर कोई सुझाव है तो आप सुझाव दीजिए। ये मंडल से लेकर के और जिला, प्रदेश और राष्ट्रीय स्तर तक भारतीय जनता पार्टी की इस प्रकार की एक कार्यप्रणाली है, कार्य पद्धति है। अच्छा हमारी सरकार कर रही है और अच्छा हम किस प्रकार से करें, कहाँ कोई कमी खामी रह जाती है सिस्टम के अंदर, वो जब हम कार्यकर्ता से पूछते हैं तो कार्यकर्ता, क्योंकि वो पार्टी के सिस्टम को जानता है, इसलिए बेबाकी के साथ कहीं कोई कमी है तो कार्यकर्ता अपनी वो बात को रखता है। और जब वो कार्यकर्ता अपनी बात रखता है, बेबाकी के साथ रखता है और पार्टी संगठन के हित में रखता है, क्योंकि अब haryana में हमारी सरकार भी है तो जो पार्टी के हित में रखता है तो निश्चित रूप से जो पार्टी का हित है तो प्रदेश का भी हित है, देश का भी हित है। जब कार्यकर्ता प्रदेश हित में, देश हित में, पार्टी हित में कोई बात रखता है, कोई सुझाव रखता है, तो फिर तो फिर तो फिर एक मैं एक बात पूरी करता हूँ, मेरी मैं मेरी बात पूरी करता हूँ।
क्या ये संगठन हित है संगठन के भीतर की बातें।
तब जब वो पार्टी के हित में या प्रदेश के हित में कोई बात कहता है, कोई सुझाव देता है, तो जिन लोगों को हमारी पद्धति का पता नहीं है उसको वो नाराजगी मान लेते हैं। और नाराजगी नहीं है कार्यकर्ता की, वो बेहतर करने में किस प्रकार से अपना सहयोग दे, केवल यही मंशा होती है पार्टी की।
आपके पास संगठन में बड़ी जिम्मेदारी है, खट्टर साहब खुद संगठन से आए, अगर कार्यकर्ता ही नाराज हैं तो संगठन के भीतर की बातें अगर मीडिया में आ गई, क्या ये संगठन के लिए, सरकार के लिए बहुत अच्छा है?
देखिए, मैं नहीं समझता कोई हमारी बात कोई अंदर की बात बाहर आती है। ये तो मीडिया कयास लगाता है बातों के, केवल कयास है मीडिया के, चाहे वो आप पार्टी की कोई बैठक की बात करें या कोई विधायक दल की बैठक की बात करें या मंत्रिमंडल की बैठक की बात करें, आप लोग कयास के आधार पर आप लोग कोई न कोई स्टोरी चलाते हैं, वरना हमारी कोई भी बात इस प्रकार की नहीं होती जो पार्टी से बाहर जाती है, ऐसा कभी नहीं होता।
आपके विधायकों के बयान सामने आए, आपने कहा कि सबका साथ सबका विकास हम कर रहे हैं, आपके कई विधायकों के बयान सामने आए, विधानसभा तक में सवाल किए जाते हैं उनके हलकों के विकास को लेकर। क्या लगता है जब आपके विधायकों को ये बात समझ में नहीं आई कि सबका साथ सबका विकास हुआ, क्या जनता को समझ आई होगी?
देखिए, बिल्कुल समझ में आई है, विधायकों के भी समझ में है और जनता के भी समझ में है। केवल वो लोग नहीं समझना चाहते और जनता को भी भ्रमित करना चाहते हैं जो विधायकों को अपनी मुट्ठी में लेकर के चलते थे, यानी कि उनको कोई बोलने का अधिकार नहीं होता था।
जी।
इस प्रकार की सरकारें आप लोगों ने, haryana की जनता ने लंबे समय तक haryana प्रदेश के अंदर देखी है कि विधायक क्या मंत्रियों तक को बोलने की आज़ादी नहीं होती थी। ऐसी सरकारें haryana में रही हैं, लेकिन हमारी पार्टी कार्यकर्ता आधारित पार्टी, इसलिए कार्यकर्ता उचित प्लेटफार्म पर उचित बात कहता है।
हम्म। पार्टी के कैलाश विजयवर्गीय की बात कर लें कि शिकायतें की गई, सीएम के खिलाफ शिकायतें की गई कि तानाशाही की जा रही है सरकार में, मंत्रियों की सुनवाई नहीं और सीएम खुद उनके मंत्रालयों में, उनके विभागों में दखल दे रहे हैं।
देखिए, जिस प्रकार की बातें कही जा रही हैं, मैं हर एक बैठक का हिस्सा होता हूँ उस तरह की बैठक का। कैलाश विजयवर्गीय जी आए, उन्होंने एक मंडल की बैठक भी ली, पार्टी की एक जिले की बैठक भी ली, एक बूथ की बैठक भी ली, विधायक दल की बैठक ली, प्रदेश पदाधिकारी जिला अध्यक्षों की बैठक ली और फिर मंत्रिमंडल समूह की बैठक भी मुख्यमंत्री जी सबके साथ ली। उसमें जो बातें होती हैं शायद वो बातें आप लोग ठीक प्रकार से रखते नहीं, या हम कई बार उसकी डिलीवरी करने में कहीं न कहीं कोई कंजूसी हमारे से हो जाती होगी। लेकिन जब ये सवाल आता है कि हम कौन कौन से काम अच्छे कर रहे हैं, जब हम ये कहेंगे कि ये आठ काम हमारी सरकार बहुत अच्छे कर रही है और ये दो चीज़ें और हम अच्छा कर लें, इनमें कहीं कोई थोड़ी बहुत कोई कमी है इसको हम दूर कर लें, अगर ये बात कहना अगर कोई इस प्रकार की अनुशासनहीनता, जिसको कई बार आप नाम ले लेते हैं, आप उसको नाराजगी नाम ले लेते हैं, ये शिकायत नहीं है, ये ये बिल्कुल भी शिकायत नहीं है।
हम उसे शिकायत हम उससे शिकायत कह देते हैं जी।
देखिए, अगर कहीं कोई अपने आप को संपूर्ण मान के चलता है तो मैं नहीं समझता उसका कभी विकास होगा। अगर कोई व्यक्ति ये कहे कि मैं संपूर्ण हूँ तो वो तरक्की कर ही नहीं सकता, वो बढ़ ही नहीं सकता।
है तो बैठक बैठक में इतना हुआ कि बेहतर हो सकता है, जितना अभी हो रहा है उससे बेहतर किया जाए।
इसलिए इसलिए हाँ हाँ देखिए देखिए केवल इसीलिए बेहतरी के लिए, बेहतरी के लिए अगर कोई सुझाव नहीं देंगे, संतुष्टि का भाव कभी नहीं होना चाहिए, संपूर्ण कभी अपने आप को मान करके नहीं चलना चाहिए।
जी हम्म।
और हम तो कभी इस गलतफहमी में नहीं है, ना ही मैं संगठन के मुखिया के नाते, ना ही तो मैं संगठन के मुखिया के नाते इस गलतफहमी में हूँ, और ना ही मैं व्यक्ति के नाते इस गलतफहमी में हूँ कि मैं संपूर्ण हूँ।
ठीक है। सीएम बेहतर कर सकते हैं, सीएम बेहतर कर सकते हैं, ये कहा गया बैठक में। हाँ। जी।
आगे बढ़ने की गुंजाइश अपनी कमियों को दूर करते हुए हमेशा बनाए रखनी चाहिए।
ठीक है। तो बराला साहब, आपकी इस बात से अब दर्शक क्या समझें कि सीएम बेहतर कर सकते हैं, ये बातें उन लोगों की ओर से कही गई।
नहीं, बेहतर कर रहे हैं, बहुत बेहतर कर रहे हैं।
हम्म।
और हमारे मंत्री जो परिषद के हमारे सीनियर नेता हैं, मंत्रीगण हैं, वो सुझाव देते हैं तो वो सुझाव सारे मान करके मुख्यमंत्री जी और आगे बढ़ते हैं।
जी। हम्म। haryana सचिवालय में एकांत बैठक की जाती है। आपकी कैबिनेट के, haryana कैबिनेट के चार बड़े मंत्री एकाएक बैठक करते हैं। उस बैठक को भी अगला कदम माना गया कि कैलाश विजयवर्गीय को शिकायतें की गई थी, उसके बाद ये बैठक बुलाई गई एकांत।
देखिए, मैंने एक बात कही आपको, haryana में वो सरकारें भी चली हैं जिसमें एक विधायक दूसरे विधायक से बात करता हुआ भी डरता था, और यहाँ विधायक बैठ करके अलग बात करें, मंत्री अलग बैठ करके बात करें, क्या आप इसको स्वस्थ लोकतांत्रिक प्रक्रिया का एक बड़ा हिस्सा मान करके नहीं चल सकते क्या?
हम्म। जी। हम्म। जी।
लोकतंत्र है ये, तानाशाही नहीं है।
हम्म। क्या ये मतभेद नहीं है? अगर मीडिया में बातें आ गई, संगठन के भीतर की बातें, सरकार के भीतर की बातें, कोई और प्लेटफॉर्म उसके लिए होना चाहिए था, वो मीडिया में आ जाती हैं, वो जनता के सामने आ जाती हैं, फिर जनता उसे कैसे समझे कि काम पर कैसे उसका नेगेटिव इफेक्ट नहीं पड़ेगा जब मतभेद है सरकार में?
हम्म। जी। देखिए, वो मतभेद नहीं है और ना ही मतभेद की कहीं कोई चर्चा इस प्रकार की आज तक कभी कोई आई है।
हम्म। जी।
मतभेद नहीं है, मनभेद नहीं है। मैंने एक ही बात कही है कि अगर कहीं कोई कमी हमसे, दस बातें हम ठीक करते हैं, एक बात की कहीं कोई कमी रह जाती है, उसको दूर करते हुए किस प्रकार से आगे बढ़ें, यही हमारा मकसद रहता है।
ठीक है। हाँ।
और इसको कहीं कोई वो मानना कि कोई नाराज है, कुछ और है, ये कहीं भी उचित नहीं है।
हम्म। आपकी पार्टी को संगठन की पार्टी के तौर पे जाना जाता है।
जी।
अगर विधायक ही विधानसभा में सवाल पूछें विकास को लेकर, फिर उसे कैसे समझा जाए?
जी। देखिए, क्यों नहीं पूछेंगे?
हम्म।
कहीं कोई किसी भी तरह से इस प्रकार का कोई सवाल हमारे विधायक नहीं पूछते, जिसके कारण से कहीं कोई ये जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है उसमें उसको कोई ठेस लगे।
जी। हाँ।
एक व्यवस्था के नाते हमारे विधायक जो बात करते हैं उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
जी। आप लोगों पर आरोप लगे बराला साहब कि आप लोगों ने जाट नॉन जाट में पूरे ही सूबे को बांट दिया। इस तरह की स्थिति पहले नहीं थी जो haryana सत्ता में जब से बीजेपी आई है तब से हुई।
देखिए, ये लोग केवल वही कहते हैं जिनको हमारी सरकार जो ढाई करोड़ जनता की बेहतरी के लिए काम कर रही है और वो काम होते दिखाई दे रहे हैं, वो पच नहीं रहे हैं।
जी।
जिन लोगों को पच नहीं रहे वो लोग इस प्रकार के आरोप प्रत्यारोप हमारी सरकार के ऊपर लगाते हैं।
आपकी पार्टी के सांसद भी लगाते हैं जाट नेताओं पर, कैबिनेट में जो जाट चेहरे शामिल किए गए हैं उन पर आरोप लगाते हैं, आप लोग जो भर्तियां करते हैं उन पर आरोप लगाते हैं कि पारदर्शिता नहीं है।
जी। जी। जी।
तो आपका कहना है कि वो लोग आरोप लगा रहे हैं, विपक्ष पर आपने निशाना साधा, लेकिन आपकी पार्टी के सांसद खुद सवाल खड़े करते हैं।
देखिए, व्यक्तिगत कोई बात कोई कहे उसका कोई अर्थ नहीं है, लेकिन अगर हम सामूहिक तौर की बात करें, अगर हम संगठन की बात करें, तो कहीं भी इस प्रकार का कोई सवाल खड़ा नहीं होता है।
जी। हम्म।
हमारी विचारधारा, हमारा सिद्धांत भारतीय जनता पार्टी का, और जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने हमें एकात्म मानव दर्शन दिया, उस लाइन से हट करके ना ही हमारी सरकार चलती है और ना ही हमारी पार्टी चलती है।
जी। हम्म।
उसी लाइन के आधार पर हमारी पार्टी भी चल रही है और उसी लाइन के आधार पर हमारी सरकार चल रही है।
हम्म। आपने कहा कि व्यक्तिगत बयान दिए जाएं, एक सांसद को क्या उनके बयानों को व्यक्तिगत बयान माना जा सकता है? वो प्रतिनिधित्व करते हैं एक लोकसभा सीट का।
जी, क्यों नहीं माना जा सकता?
हम्म। कैसे? अगर संगठन के खिलाफ बोलते हैं, पार्टी के सरकार के खिलाफ बोलते हैं, हाईकमान के खिलाफ बोलते हैं, अगर हाईकमान एक्शन नहीं लेता तो कैसे समझा जाए?
जी। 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 देखिए, कोई भी संगठन होता है उसकी अपने काम करने की एक पद्धति होती है और राजनीति में सही समय पर सही फैसला लिया जाता है।
हम्म। जी।
तो इस विषय में केवल यही कहना चाहूँगा मैं।
हम्म। तो सब सही समय कब आएगा? क्योंकि आप लोगों पर जाट नॉन जाट के आरोप लगे, इसी बात से जुड़ती है बात अपने आप में है। क्या 2019 का इंतजार कर रही है बीजेपी? क्यों ना उपचुनाव करवाया गया उस सीट पर?
देखिए देखिए, ये एक अलग बात है कि हम 2019 का इंतज़ार कर रहे हैं, नहीं कर रहे, लेकिन मैंने एक बात कही है, ये पार्टी तय करती है और पार्टी का के ऊपर एक प्लेटफार्म होता है, अनुशासन समिति होती है, सारी बातें वहाँ जाती है और फिर फिर ये राजनीतिक एक इस प्रकार का सवाल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं तो ये बात दोहराना चाहूँगा, ये कोई एजेंडा नहीं है।
क्योंकि जनता में संदेश ये जाता है कहीं बीजेपी एजेंडा लेकर तो नहीं चल रही है।
आप देखेंगे जब सारे मामले का पटाक्षेप होगा, हम किसी भी तरह की जल्दबाजी में नहीं हैं।
जी। हाँ। हम्म।
जब सारे मामले का पटाक्षेप होगा तो आप भी ये कहेंगे और haryana की जनता भी ये कहेगी कि हाँ, भारतीय जनता पार्टी ने कहीं कोई किसी भी प्रकार की इस विषय में राजनीति नहीं की है जाट और नॉन जाट के नाम पर।
हम्म। क्या आपको लगता है कि समाज और haryana बटा है पैंतीस एक में?
हम देखिए देखिए ये बात लोगों ने बांटने की कोशिश की है, खूब की है, डट करके की है, और इसमें तो जिन जिन लोगों की भूमिका रही है वो भूमिका सामने भी आई है।
जी। हम्म, किन के?
देखिए, आई है किन लोगों की, किस प्रकार से किन किन लोगों ने मोबाइल के ऊपर एक दूसरे को संदेश देने की कोशिश की, वो भी सामने आई है।
हम्म।
पर्दे के पीछे से किस किस प्रकार की राजनीति की, वो भी सामने आई। और बहुत सारे विषय ऐसे हैं जो अभी लोग जिसको जानते हैं, कुछ एक लोग, और वो समय आने पर सारी चीज़ें जनता के सामने आएंगी।
प्रकाश कमेटी की रिपोर्ट में भी सामने आया कि राजकुमार सैनी ने भड़काऊ भाषण दिए, उससे भी माहौल बिगड़ा, उस पर सरकार ने कैसे एक्शन लिया उस रिपोर्ट के उस अंश पर?
देखिए नहीं, किसी की उसके ऊपर कोई सपोर्ट सरकार ने नहीं की है।
जी।
एक भी ऐसा मुद्दा नहीं है जिसमें कोई ये कहा जा सके कि प्रकाश कमेटी ने कोई इस प्रकार की बात कही हो और उसके ऊपर एक्शन कोई ना लिया गया हो।
हम्म। हम्म।
ऐसा एक भी एक भी मुद्दा ऐसा नहीं है।
जी, उनके भाषण को लेकर, उनके भाषण के अंश को लेकर।
कहीं भी एक ऐसा मुद्दा नहीं है कि किसी की रिपोर्ट के ऊपर सरकार ने जो फैसला लेना हो।
जी।
और देखिए, कोई भी आयोग बैठता है, उसकी रिपोर्ट सरकार के पास आती है, सरकार उसका अध्ययन करती है, उसका विश्लेषण करती है, और जहां जहां भी कोई एक्शन लेने की बात आती है फिर सरकार एक्शन लेती है और उपयुक्त समय पर उपयुक्त एक्शन लिया भी जाता है।
ठीक है। हम्म। हम्म। जी। फिर विपक्ष जो आरोप लगाता है कि प्रोफेसर वीरेंद्र की जब बात आती है, चूंकि विपक्ष के साथ उनके तार जुड़ते हैं सीधे तौर पर, वहां सरकार एक्शन लेती है बहुत जल्दबाजी के साथ, आपके सांसद पर आरोप लगते हैं, तब एक्शन इतनी जल्दी नहीं लिया जाता।
देखिए, इन दोनों चीज़ों में बहुत अंतर है, ज़मीन आसमान का अंतर है।
ठीक है।
आप देखेंगे कि कहाँ किस प्रकार की भड़काऊ भाषण दिए जाते हैं और सीधा सीधा मतलब ये कहा जाता है कि यहाँ तो इतना कुछ हमने करवा दिया, वहाँ आपसे चींटी भी नहीं मरी आपसे।
हम्म। हाँ।
ये चीज़ें क्या कोई भड़काऊ नहीं है क्या? ये ये सारी जो जो बातें इस प्रकार की होती हैं और उनके ऊपर एक्शन लिया जाता है और एक्शन लिए गए हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैं एक बात कहता हूँ, भारतीय जनता पार्टी इस प्रकार के घृणा फैलाने वाली राजनीति से बिल्कुल दूर रहती है। किसी भी प्रकार से हम इस बात से सहमत नहीं हैं।
ठीक है।
हम हाँ हम्म देखिए, मैंने एक बात कही है कि उचित समय पर उचित फैसला हमारा संगठन लेता है।
आपको लगता है आपकी पार्टी के सांसद ने घृणा नहीं फैलाई? हाँ। जी। हम्म। अभी समय का इंतजार है फैसला लेने के लिए। जी, एक ब्रेक के लिए रुकते हैं। सवाल कई हैं जिनके सीधे जवाब लेंगे बराला साहब से इस ब्रेक के बाद।